कि नमस्का दोस्तों वेल्कम तो मैं चैनल कि मेरे चैनल पर आप से भी कुछ स्वागत हैं दोस्तों दसेरा नवरात्री और विजय दाश्रुमी का हर्दिक सुर्क अबनाएं आज मैं वीडियो सुरू करने से पहले आपसे गुजरिस है जैसे रोज मैं करता हूं आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जुरूश सब्सक्राइब कर लिजिए नीचे सब्सक्राइब बटन है उसके ठीक राइट साइड में एक बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तों मेरा और एक चैनल है इसका नाम है आकास गंगा इसमें आप रासी रिलेटेट हस्तरेखा रिलेटेट इंडिया का इंडिया का बाहर कांट्री में बहुत अच्छा जैगा का तूर मिटिया अच्छा चा सिंश्कीति को लेकर मेरा वह चैनल है आप चाहिंतों उसे सबस्काइब कर सकते हैं पहले देखिये मेरा फीच्र चैनल में उसका लिंक है आप देख सकते हैं अच्छा लागी तो सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है मेरा यह जो प्रोड़क्ट है दोस्तों यह इंडिया से ज्यादा यूएसे में वह थेवास है इंडिया से इंडिया में तो यह प्रोड़क्ट नहीं नाके बरवात है लेकिन आप अगर इसको लॉंच करेंगे तो अच्छा चल सकता है लेकिन यूएसे में यह बहुत अच्छा चलता है इसका एक विकिपीडिया है मैं दिखाऊंगा आपको सबकुnous लेकर बात करेंगे कि प्रैक्टिकल में इस प्रोड़क्ट बनाएंगे कि इसका बिजनेस कैसे किया जाता है कितना लगद है और यह बात है दोस्तों यह बिजनेस भर से ही शुल्य कर सकते हैं ज्यादा लगद., इसमें नहीं लगता है थोड़ा सा इंवेस्टमेंट करके ये बिजनेस अब सुरू कर सकते हैं 5-6,000-10,000 तक इसका इंवेस्टमेंट है घर से सुरू कर सकते हैं आच्छा प्रोडक्ट है अभी इसका कॉंपिटिशन भी नहीं है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं जानते हैं विकिपीडिया को द हम बनाएंगे प्रैक्टिकल में दिखाएंगे इसका लागत सब कुछ लेकर चलिए वीडियो सुरू करते हैं ये प्रोडक्ट जो है दोस्तों ये है नैप्थोलिन सोप तो दोस्तों नैप्थोलिन सोप कैसे बनाया जाता है और ये किस काम में लगता है इसको लेकर आज का वीडियो का टॉफिक है यह एक्चुएली इवेसे में बहुत आच्छा चलता है और यहां पर इंडिया में यह प्रोडक्ट तो अभी नहीं है आप लॉंच करेंगे तो आच्छा चल सकता है तो इसका वीकिपीडिया यह मतलब यह जो सोप है यह किस काम में लगता है चलिए एक बाद देख लेते हैं देखिए दोस्तों यह फेल स्नाफ था इसका वीकिपीडिया है चलिए यह पढ़ लीजिए देखिए इसन अमेरिकन बेस लॉंडरी सुप यह प्री ट्रेटिंग स्टेन अन प्लोथिंग एन फॉर्माली एज अन एफेक्टिव होम रेमिडी देखिए यह पॉइसन जो है जो हम लोग जो लॉंडरी सोप यूस करते है यह जो सोप है हम लोग जो यूस करते है वो 99.99% जाम को तो यह मार नहीं सकता लेकिन हम अगर इस सोप से प्रीवास कर लेते हैं प्रीवास के मतलब हमारा जो देखिएगा वासिंग में लिखा हूआ आता है पहले प्रीवास होता है उसके बाद नॉर्मल वास उसके बाद हेबी वास तो हाथ से अगर आप वास कीजिएगा तो पहले इस सोप से अगर आप प्री वास कर लेते हैं तो जान जो है पूरा एकदम 99.99 परसन गाइब हो जाता है उसके बाद ये मतलब आप अगर दूसरा डिटर्जेन यूज़ करें तो आच्छा है मेडिकल जो आइटेम होता है बेट सीट ड्रेसेज उसमें भी ये बहुत ही आच्छा काम करेगा तो दोस्तो इस लॉंड्री डिटर्जेन केक को हम प्रैक्टिकल में बनाएंगे इसका कॉस्टिंग हम जानेंगे इसका जो मतलब फॉर्मूला है वो भी हम दे देंगे तो चलिए पहले इसे बना लेते हैं प्रैक्टिकल में दोस्तो इसे बनाने के लिए हमें चार इंग्रीडियन्स का जरुरत है जैसे ये है नैप्थोलिन पाउडर ये कॉस्टिक सोडा ये देखिए ये है कोकोनाट ओयल और लगेगा हमें वाटर तो चलिए शूरू करते हैं सबसे पहले हमें एक लाई बनाना है कॉस्टिक सोडा से तो कॉस्टिक सोडा से हम पहले एक लाई बना लेते हैं इसको आप हम थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे दूस्तों अभी ठंडा हो चुका है इससे अब हम यह जो कोकोनाट ओल है इसमें हम डाल देंगे दिरे दिरे अब इसे अच्छा से मिलाएंगे तब तक जब तक ना यह थोड़ा टाइट हो जाता है कि थोड़ा से टाइट हो गया है जोस्तों आप इसमें नेप्थुलिन जो पाउडर है इसमें हम डाल देंगे यह पाउडर हम इसमें डाल देंगे डाल के इसको अच्छा से मिलाएंगे देखिए यह बहुत ही टाइट हो चुका है अब इसे हम एक छाज लेंगे छाज में डाल देंगे देखिए दोस्तों यह जो चाज है मैंने इसमें डाल दिया है यह पुरा जम जाएगा बस जम के रेडी हो जाएगा दोस्तों आप अगर यह सोप बनाएंगे तो मैक्सिमम आपका 16 रूपिया में भी आप सेल करेंगे तो पार पीस में आपका 10 रूपिया मुनाफ़ा आएगा ज्यादा पूड़क्शन करने से इसका कॉस्टिंग और भी कम होगा मतलब आप 3-4 रूपिया में इसको बना सकेंगे तो दोस्तों यह बिसनेस अगर आप सुरू करना चाहें तो सिर्फ आप ट्रेट लाइसेंस लेने से ही काम चल जाएगा घर से ही यह सुरू कर सकते हैं एक सोप का जो छाँच होता है वो ले लीजिएगा ज्यादा दाम नहीं पड़ेगा और तो चलिए दोस्तों इसका जो फॉर्मूला है मैं दे देता हूँ आप थोड़ा लिख लीजिए दोस्तों इसे बनाने के लिए आपको जो जो इंग्रेडियेंस चाहिए पहला है तो नारियल तेल कोकोनाट वाइल यह लगेगा आपको 10 केजी और दूसरा इंग्रेडियेंस जो है नेप्थोलिन पावडर नेप्थोलिन बॉल भी आप यूज कर सकते हैं नेप्थोलिन बॉल देखिए नेप्थोलिन बॉल भी आप यूज कर सकते हैं यह लगेगा आपको 2 केजी कॉस्टिक सोडा आपको लगेगा 2 केजी और पानी लगेगा आपको 4 केजी यह है कॉम्पोजिशन इस कॉम्पोजिशन से आप मैंने जैसा दिखाया वैसा ठीक वैसे ही जो फॉर्मूला है इस फॉर्मूला को फॉलो कीजीएगा तो यह सोब बन जाएगा तो दोस्तो आज का वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो जुरूर लाइक कीजीएगा जैसे मुझे सपोर्ट कर रहे वैसे करते रहे है थैंक्स पॉर वाचिंग हैवे नाइस डे जैहिंद बावाए